हेलो गाइस, अब देखिए
Hi.
मंगलवार की शाम के छः बजे से छः बजने वाले हैं, छः बजने के लिए दस मिनट बाकी है। छः बजे से मैं भगवान का नाम लेकर ब्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ। मैं hardik को यहाँ पढ़ा रही हूँ, hardik पढ़ रहा है, मैं दिखाती हूँ। ये देखिए hardik की पढ़ाई शुरू है। हेलो कौन पापा?
Hello guys.
<laughs> hardik बोला hello guys, Good evening को दिया।
Hello guys. Good morning.
मच्छर काट रहा है एक।
Guys, मैं नहीं समझ नहीं आ रहा है कौन सा लेटर थे एट में।
हम्म। हाँ, एट में कौन सा लेटर थे समझ में नहीं आ रहा नहीं, लेकिन समझ में आना चाहिए। तुमको मैंने बहुत बार पढ़ाया है, लिखो। तो चलिए गाइस hardik को पढ़ा लेते हैं। No no don't cheating, no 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 don't cheat, don't cheat, याद करा, स्पेल करा। तो चलिए इसको पढ़ा लेते हैं और फिर आ, हाँ, बुधवार के ब्लॉग की स्टार्टिंग करते हैं। लिखो लिखो लिखो। फर्स्ट की लेटर असले।
Anything?
hardik को पढ़ाने के बाद मैं उसके स्नैक्स, शाम के स्नैक्स के लिए पकौड़ा बना रही हूँ। उसके वो पकौड़ा पसंद है, थोड़ा प्याज डाल के बिना मिर्च के पकौड़ा उसको पसंद है। और मेरे घर में पास की दो सिस्टर्स भी है, वो दोनों भी आई है, तो साथ में चाय वगैरह पीने में मज़ा आता है ना। तो हम चारों मिलके शाम की चाय एंजॉय कर रहे हैं।
কাইলৈ ব্লগৰ পাত লোৱা।
पकौड़ा और ब्रेड एग हम बनाई थी, तो हम चारों ने एंजॉय किया।
গেষ্টক দিছে welcome. খোৱা খোৱা।
ये है hardik, मोबाइल देख के मिल्क ले रहा है। फिर रात हो गई थी, मैं मैंने फिर और ज़्यादा कुछ शूट वगैरह नहीं किया, क्योंकि दिन का शेड्यूल इतना ही मतलब बिज़ी भरा रहता है ना, तो हाँ शाम तक आते आते कभी-कभी मतलब ब्लॉगिंग करना भूल जाती हूँ, मोबाइल हाथ में लेना ही भूल जाती हूँ। बाकी इधर उधर का बहुत सारा काम भी रहता है ना, तो इसीलिए आ, शाम के स्नैक्स के बाद से फिर मैंने शूट नहीं किया। ये हम सोने के लिए आ गए। hardik देखो <laughs> नींद आने की एक्टिंग कर रहा है। <laughs> मैं बात कर रही थी आप लोगों से, बट टीवी का साउंड इतना ज़्यादा था कि बात ठीक से हो नहीं पाई आप लोगों से। फिर गाइस अभी मॉर्निंग में मैं छः से या साढ़े बजे, साढ़े छः तक उठ गई थी। वेदर आज भी उतना ख़ास नहीं है, मतलब वेदर हाँ दस बारह दिनों से उतना ख़ास नहीं है, ऐसा ही है, क्लाउडी है, बारिश होती है बीच बीच में। तो मेरा एक अप्रैल फूल का जो पौधा है ना, तो उसमें कली आ रही है। हाँ, दो तीन दिनों में इसमें हम्म, फूल भी आ जाएगा। आ, तो हाँ ये मैंने पत्ता गोभी की सब्ज़ी बना रही हूँ hardik के अभी के टिफ़िन के लिए। hardik ये सब टिफ़िन में नहीं लेके जाता, उसको पसंद नहीं है। आ, मेरी रोटियाँ तो साढ़े से बजे में ही बन के रेडी हो गई है, क्योंकि मैं किचन में जब आती हूँ फटाफट से आटा लगा के फिर रोटियाँ बनाना स्टार्ट कर देती हूँ। क्योंकि रोटियाँ बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है। ये सारे टिफ़िन मेरा रेडी हो गया है। फिर फटाफट से एकदम hardik के स्कूल में पहुँच गई हूँ।
কৈছিলো তিনদিনকে আহিল তিনদিন
hardik के स्कूल में प्रेयर हो रहा है और प्रेयर के मतलब स्कूल में एंटर करने के बाद सारे जो पेरेंट्स हैं उन लोगों को बाहर निकाल के फिर प्रेयर करते हैं, फिर क्लास स्टार्ट होता है।
কি পিছফালে পোষ্ট দি?
फिर हम बुक स्टॉल चले गए थे हमारे सारे फ्रेंड्स।
অ আচ্ছা পিছফালে পোষ্ট দি যোৱা না তুমি যোৱা।
मैं उन लोगों को बोल रही थी कि फ़ोटो खींच रही हूँ, वो भी सोच रही कि फ़ोटो खींच रही होंगी, लेकिन मैं उन लोगों को बुद्धू बना के वीडियो बना रही थी।
যোৱা গুণ যোৱা। এ গুণ কি হাঁহটো ই ৰাম এখন চুচৰি গৈছে।
मतलब जहाँ भी मन करे वीडियो फ़ोटो बना लेते हैं, कितनी हँसी आती है ना, कितना अजीब सा लगता है।
ফটো মৰা ইমানে চখ মানে। কাপোৰ কানি চব মানে থৈ দিছে ইছ ৰাম কি যে হ'ব।
देखिए मैं फ़ोटो खींच रही हूँ तीनों को।
ইছ ৰাম হৈ যাবা।
उसके बाद आज इतना चलना हुआ ना, आज मैं घर नहीं आई, पता है घर नहीं आई, बुक स्टॉल चली गई थी। फिर एक बजे hardik को लेके ही घर आई थी। फिर अभी हम रेस्टोरेंट में रुके थे कुछ खाने के लिए, तो सोचा गर्मा गर्म पराठे बना रहे थे, सोचा कि पराठे ही खा लेते हैं। स्कूल के पास में एक मेला लगा था, मेला ख़त्म हो गया। तो देखिए हवा में कतरे कितने अच्छे तरह से उड़ रहे हैं, तो मैंने सोचा थोड़ा शूट वगैरह ही कर लूँ। <laughs> फिर घर पहुँच गई हूँ गाइस। घर पहुँच के hardik को लंच वगैरह एकदम फटाफट से करवा दी। हाँ क्योंकि अगर वो ना दो या ढाई बजे तक अगर लंच नहीं करे ना तो मेरा मन नहीं मानता, अच्छा नहीं लगता। क्योंकि इसका एक डाइट है, अच्छे तरीके से मैंने इसको डाइट को बनाया है, टाइम टू टाइम इसका खाना रहता है। तो अगर मैं तब तक उसको दे नहीं पाऊँ तो मुझे ख़राब लगता है। और ये माँगता भी है कि मम्मी भूख लग रही है, कुछ खाने को दो, ऐसा वो माँगता भी है। तो अच्छा नहीं लगता टाइम मतलब इसको लेट से सारा कुछ देना। जितना भी मेरा काम पड़ा रहे, लेकिन मैं इसका काम फटाफट से करके ही अपना सारा कुछ करती हूँ। आज का लंच वगैरह हो गया है, इसको टीवी देख रहा है, इसलिए मैं फटाफट से घर का काम कर रही हूँ। और मतलब क्या है, दो दिन से घर में पोछा नहीं लगा रही हूँ। तो फटाफट से मैं पोछा लगाने की भी तैयारी कर रही हूँ। आज बैठ के नहीं लगा रही हूँ, इससे ही लगाऊंगी। तो गाइज वीडियो जितना भी मुश्किल के बीच में वीडियो डालती हूँ एक मेमोरी की तरह, और आजकल तो आदत भी हो चुकी है ना वीडियो डालना टाइम टू टाइम, तो जो होगा देखा जाएगा गाइज। हाँ बोलते हैं ना waqtsepehlekismatkbinakisikokuchnahimilta है ना।
तो इसी बात को मन में रखते हुए यही बात को मतलब मन में रखते हुए सोचती हूँ कि मेरा वीडियो भी एक दिन चलेगा, बहुत अच्छी तरीके से चलेगा। तब तक तो मेहनत जारी है, मेहनत के बिना भी कुछ नहीं मिलता है ना। वक्त से पहले किस्मत के बिना और मेहनत के अलावा यहाँ पे कोई किसी को कुछ नहीं देता। भगवान की आपको मेहनत के बिना कभी कुछ नहीं देंगे और मेहनत करके जो मिले उसका फल तो अलग ही होता है, उसका जो फल मिलता है उसका मीठापन ही अलग होता है ना। तो गाइस चलिए, ये सब तो चलता ही रहेगा, वीडियो वगैरह बनाना तो चलता ही रहेगा, रोज़ आप लोग के पास मेरा वीडियो जाएगा। तो हाँ आज का वीडियो यही ख़त्म करती हूँ। और मुझे अभी आप एक रूम देख रहे हो, इसको क्लीन हो गया, उसके बाद अलग रूम में भी मुझे <laughs> करनी है काम। तो थैंक यू गाइस वीडियो को देखने के लिए, थैंक यू.